Hi everyone, welcome back to another video of Honey web designer. इस वीडियो में हम जो है ना JavaScript की data types के बारे में बात करेंगे कि हमारे पास JavaScript में कितने किस्म की data types आती हैं। तो हमारे पास JavaScript में जो है ना सेवन टाइप्स की data types आती हैं। फर्स्ट हमारे पास होती है string, number, boolean, object, array, undefined and null. तो देखते हैं हमारे पास जो है ना data types होती है क्या चीज़ है। लास्ट वीडियो में हमने जो है ना वेरिएबल को डिस्कस किया था। यहाँ पे मैं एक वॉर यानी कि एक वेरिएबल यहाँ पे क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे कोई भी मैं इसको वैल्यू दे देता हूँ, जैसे कि हेलो वर्ल्ड। तो अब जो है ना हम मेन फोकस करेंगे इसकी वैल्यू के ऊपर जो हमारे पास हेलो वर्ल्ड आ रही है। तो हेलो वर्ल्ड जो वैल्यू है हमारे पास ये एक स्ट्रिंग data types है, ठीक है। वो कैसे स्ट्रिंग data types है कि जब भी हम किसी भी वैल्यू को किसी क्वेट में जो है ना राइट कर दें, यहाँ पे देखो डबल क्वेट मैंने यूज़ किया है, तो उसको हम जो है ना as a string data types consider करते हैं। अगर यहाँ पे डबल क्वेट की जगह मैं यहाँ पे सिंगल क्वेट भी यूज़ कर लेता हूँ तो यहाँ पे देखो ये हमारे पास जो है ना अब स्ट्रिंग, ये भी हमारे पास एक स्ट्रिंग ही है data types इसकी। तो यहाँ पे मैं आपको इस ब्राउज़र में भी शो करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं एक डॉक्यूमेंट लेता हूँ डॉट राइट मेथड, ठीक है, उसमें जो है ना मैं एक्स वेरिएबल को जो है ना यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखो हमारे पास हेलो वर्ल्ड वैल्यू आ चुकी है। अब यहाँ पे मैं एक और डॉक्यूमेंट लेता हूँ, डॉक्यूमेंट डॉट राइट मेथड, और इसके अंदर मैं जो है ना बी आर टैग यूज़ कर लेता हूँ ताकि हमारे पास जो है ना लाइन ब्रेक रहे। नेक्स्ट हम क्या करते हैं कि मैं यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट डॉट राइट मेथड लेता हूँ और इस मेथड के अंदर मैं एक मेथड लूँगा जो JavaScript का बिल्ट इन मेथड है, type of method, type of method, ठीक है। ये जो हमारे पास मेथड है इसमें क्या होता है कि हम किसी भी जो है ना वैल्यू की data type को चेक कर सकते हैं कि वो हमारे पास कौन सी data types में ये लाई करती है। तो यहाँ पे मैं एक्स को जो है ना वेरिएबल को यहाँ पे स्टोर कर दूंगा, यहाँ पे मैं एक्स को स्टोर कर दिया, प्लेस कर दिया, और यहाँ पे जो है ना मैं सेव करूँगा तो यहाँ पे आप देखो मुझे यहाँ पे स्ट्रिंग, पहले जो हमारे पास था डॉक्यूमेंट और राइट उसमें वैल्यू प्रिंट कर दी और टाइप ऑफ मेथड से उसने क्या कर दिया, मुझे उस वैल्यू की data type मुझे उसने यहाँ पे निकाल के दे दिया है, ठीक है। अगर यहाँ पे अगर मैं डबल कोट यूज़ करता हूँ दोबारा और इसको मैं सेव करता हूँ तो यहाँ पे देखो फिर भी ये हमें स्ट्रिंग ही दे रहा है। अगर आप सिंगल कोट्स में या डबल कोट्स में किसी भी में आप जो है ना किसी भी वैल्यू को राइट करोगे तो वो स्ट्रिंग ही कंसिडर होगी। अगर यहाँ पे मैं सिर्फ ओनली एक ही वर्ड यहाँ पे राइट कर दूँ, जैसे कि मैं एच यहाँ पे राइट करता हूँ तो इसको सेव करूँगा तो ये भी हमारे पास एक स्ट्रिंग ही कंसिडर होगा, चाहे एक करेक्टर हो या एक वर्ड हो या डिफरेंट कम्बिनेशन ऑफ वर्ड हो, ठीक है, तो वो हमारे पास स्ट्रिंग ही होंगे।
तो नेक्स्ट हमारे पास नंबर आ जाता है। तो नंबर हमारे पास data types कौन सी होती है? यहाँ पे मैं एक्स की वैल्यू जो है ना, अब मैं किसी भी न्यूमेरिक वैल्यू दे देता हूँ कोई भी, तो 56 मैंने यहाँ पे दे दिया है। सेव करता हूँ तो यहाँ पे देखो हमारे पास 56 है और उसकी जो हमारे पास data type यहाँ पे निकाल के दे रहा है वो नंबर ही दे रहा है, ठीक है। और उसके बाद जो है ना अगर न्यूमेरिक वैल्यू को मैं पॉइंटिंग में यहाँ पे मैं लिखता हूँ forty five, fifty six point forty five, तो ये फिर भी हमारे पास यहाँ पे देखो इसकी टाइप्स नंबर ही है। और अगर इसी न्यूमेरिक वैल्यू को मैं डबल कोट्स में या सिंगल कोट्स में लिख देता हूँ तो यहाँ पे चेक करना, अब ये न्यूमेरिक वैल्यू सॉरी न्यूमेरिक जो वैल्यू है डबल कोट्स में वो जो है ना अब हमारी स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो चुकी है। और यहाँ पे आपको ये पता चल गया होगा कि चाहे हमारे पास न्यूमेरिक वैल्यू हो या अल्फ़ाबेट जो है ना हो, तो वो हमारे पास स्ट्रिंग ही कंसिडर होंगे जब हम उनको डबल कोट्स के अंदर राइट करेंगे। उसके बाद हमारे पास बुलियन आती है। बुलियन में हमारे पास टू वैल्यू आती है, वो कौन सी होती है? एक हमारे पास आता है ट्रू एंड फॉल्स। अगर यहाँ पे मैं ट्रू लिखता हूँ तो ये हमारे पास कौन सी data types है? बुलियन data types है। यहाँ पे चेक करो, इसने हमें बुलियन data type दिया है। और अगर यहाँ पे मैं जो है ना फॉल लिखता हूँ इसी जगह पे, तो फिर भी जो है ना इसने हमें बुलियन ही दिया है। तो बुलियन में हमारे पास सिर्फ दो ही वैल्यू होती है, फॉल्स एंड ट्रू, ठीक है। उसके बाद हम ऑब्जेक्ट की बात करते हैं। ऑब्जेक्ट में क्या होता है कि एक हम ऑब्जेक्ट आप ऐसा समझ लें कि हमारे पास एक कंटेनर है, उसमें हम डिफरेंट वैल्यू जो है ना उसको स्टोर कर देते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट्स लगाया है। ऑब्जेक्ट के लिए हम जो है ना कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करते हैं। उसके अंदर जो है ना हम जो है ना फर्स्ट एक की देते हैं, फर्स्ट मैंने दिया और फिर यहाँ पे मैंने इसको कोई वैल्यू दे दी, ठीक है, हनी। और उसके बाद मैं यहाँ पे लास्ट एंड इसको जो है ना मैं कोई वैल्यू देता हूँ लाइसन। अब मैं इसको सेव करता हूँ तो यहाँ पे देखो इस एक्स की जो है ना अब यानी कि वैल्यू की data type उसने हमें दी है ऑब्जेक्ट। तो ऊपर देखो हमें जो है ना कोई भी वैल्यू शो नहीं हो रही, यानी कि हनी और लाइसर, उसने ऑब्जेक्ट ही यहाँ पे राइट कर दिया है, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट। ये क्या है कि जब भी हम जो है ना ऑब्जेक्ट को डायरेक्टली अपने ब्राउज़र के ऊपर जो प्रिंट कराने की कोशिश करते हैं तो वो जो है ना हमारे पास जो है ना उसकी वैल्यू सही तरह प्रिंट नहीं होती। इसके लिए हमारे पास डिफरेंट मेथड आते हैं जिसको हम जो है जिसकी मदद से जो है हम अपने वेब ब्राउज़र के ऊपर जो है ना ऑब्जेक्ट की वैल्यू को प्रिंट करा सकते हैं। तो वो जो है ना हम ऑब्जेक्ट वाले ही ट्यूटोरियल देखेंगे तो उसमें हम जो है ना डिटेल से देखेंगे ऑब्जेक्ट को। फिलहाल अभी मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हमारे पास जो है ना data types कितनी आ जाती हैं javascript में, ठीक है। उसके बाद एरे, एरे में क्या होता है कि यहाँ पे एरे में हम स्क्वायर ब्रैकेट्स का यूज़ करते हैं और उस स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर हम डिफरेंट वैल्यू दे देते हैं। यहाँ पे मैं देता हूँ ऑरेंज, उसके बाद मैं यहाँ पे दे देता हूँ बनाना, फिर यहाँ पे मैं देता हूँ एप्पल, ठीक है। अब ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास एक एरे है, ठीक है। इसकी data types हमारे पास क्या होगी, एरे होगी। यहाँ पे देखो हमारे पास ऑरेंज आ गया, बनाना आ गया, एप्पल आ गया, ठीक है। इसकी हमारे पास तीनों जो वैल्यू है ना वो यहाँ पे प्रिंट हो गई है। लेकिन इसके नीचे देखो इसने हमें जो है ना data types इसकी दी है ऑब्जेक्ट। बेसिकली ये हमारे पास ऑब्जेक्ट नहीं है, ये हमारे पास एरे है। लेकिन JavaScript में क्या होता है कि ऑब्जेक्ट और एरे को JavaScript में सेम ही माना जाता है, ठीक है। तो इस वजह से जो है ना इसकी data types ये हमें ऑब्जेक्ट दे देता है। लेकिन आप दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जैसे सी प्लस प्लस हो गई, पाइथन हो गई, उसमें अगर आप इसको चेक करोगे तो इसकी data types जो होगी ना वो एरे एरे ही आपको देगा। लेकिन यहाँ पे जो है ना इसको ही ऑब्जेक्ट कंसिडर कर लेते हैं JavaScript में, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक होती है अनडिफाइंड। अनडिफाइंड अब हमारे पास क्या चीज़ होती है कि यहाँ पे चेक करो, हमने एक वेरिएबल जो है ना क्रिएट किया है, इसको हमने कोई भी वैल्यू असाइन नहीं की, तो ये हमारे पास एक अनडिफाइंड ही होगा, ठीक है। यानी कि इसकी data data type जो होगी ना वो अनडिफाइंड होगी, क्योंकि हमने इसको कोई भी चीज़ अभी असाइन नहीं की है। जैसे मैं इसको कोई चीज़ असाइन करता हूँ, जैसे मैं इसको टू असाइन किया है, तो यहाँ पे चेक करो इसकी जो है data type वो चेंज होके नंबर में कन्वर्ट हो चुकी है, ठीक है। उसके बाद एक हमारे पास होती है नल। नल हमारे पास एक कीवर्ड होता है जो हम यूज़ करते हैं जब भी हम यानी कि वेरिएबल कोई वैल्यू असाइन नहीं करना चाहते तो उसमें हम नल यूज़ कर देते हैं। तो ये हमारे पास एक data types है। और यहाँ पे देखो ये हमें ऑब्जेक्ट ही रिटर्न कर रहा है, लेकिन इसमें जो data types है अलग सी है, इसको हम नल ही कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो ये जो है हमारे पास डिफरेंस सेवन टाइप्स की जो है ना data types हमारे पास अब आ जाती हैं JavaScript में। और बाकी जो है ना हमारे पास जैसे ऑब्जेक्ट हो गया, एरे हो गया, इन ये जो जो है ना data type एक अलहदा एक टॉपिक से अलहदा से, ठीक है। जब हम इनके लेक्चर क्रिएट बनाएंगे, ठीक है, ट्यूटोरियल बनाएंगे, तो उनमें हम इनको डिटेल से देखेंगे कि ये हमारे पास किस तरह जो है ना एरे हम क्रिएट करते हैं, ऑब्जेक्ट किस तरह क्रिएट करते हैं, उनकी वैल्यू को किस तरह प्रिंट करवाते हैं और इसका यूज़ किस तरह हम करते हैं। तो ये हम जो है ना अलहदा ये हमारे पास टॉपिक है। और इस वीडियो में मैंने आपको सिर्फ ये बताया कि हमारे पास जो है ना JavaScript में कितनी टाइप्स की data types आ जाती है। तो हमारे पास टोटल सेवन टाइप्स की जो है ना data types आ जाती है। और ये टाइप्स जो है ना आगे आने वाले जो है ना लेक्चर होंगी उनमें बहुत ही हेल्पफुल रहेंगी, क्योंकि जब हम जो है ना अर्थमेटिक ऑपरेटर वहाँ पे जो है ना परफॉर्म करेंगे तो वहाँ पे जो है ना फिर इनका आपको अच्छी तरह समझ आएगा कि हम इस data types को क्यों देखते हैं, कि उसके असल जो है ना समझने के बेनिफिट क्या है, ठीक है। तो thanks for watching, I hope आपको आज के लेक्चर जो है ना समझ आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।